नमस्कार दोस्तों, welcome direction study point, मैं हूं saurabh_shukla. दोस्तों देखिए, बिहार कर्मचारी चयन आयोग की जो इंटर लेवल की मुख्य परीक्षा थी वो तेरह दिसंबर को दोस्तों होने वाली है, लेकिन अभी तक इसके बारे में प्रवेश पत्र के बारे में, एडमिट कार्ड के बारे में कोई सूचना नहीं आई है। और दोस्तों इसी बीच में जो एक दिसंबर को पटना हाईकोर्ट का जो ऑर्डर आया था कि मॉडल आंसर की जारी किया जाए, ऑब्जेक्शन लिया जाए, और इसी के कुछ दोस्तों जो है चुनौती देते हुए BSSC यानी कि बिहार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने जो है कोर्ट में जो है दोबारा जो है double bench में जो है केस जो है फाइल कर दिया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो केस है टू बी लिस्टेड, लिस्टेड यानी कि अभी लिस्टेड किया जाना बाकी है। पहले देखते हैं कि दोस्तों इस, इसमें क्या दोस्तों जो है बात कही गई है, क्योंकि सबसे महत्वपूर्ण ये हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर जो है हाईकोर्ट के एक दिसंबर वाले फैसले को चुनौती दी गई है। और यहाँ पर देख सकते हैं कि क्रम संख्या अड़सठ में सत्यवीर भारती जो है कि ये वकील रहेंगे BSSC के, बिहार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। और यहाँ पर जो है केस नंबर यहाँ पर और बहुत कुछ लिखा हुआ है। और यहाँ पर लिखा हुआ है टू बी लिस्टेड, यानी कि ये अभी लिस्टेड नहीं हुआ है, लेकिन ये लिस्टेड हो सकता है। देखिए आज सात दिसंबर हो गया, ये लिस्टेड नहीं हुआ, इसका मतलब आपका निश्चित तौर पर तेरह दिसंबर को परीक्षा होना बिल्कुल ही मुश्किल दिख रहा है, क्योंकि अभी तक कोई भी ऑफिशियल नोटिस नहीं आई। जब तक कोई नोटिस नहीं आ जाती तब तक कुछ, कोई बात जो है स्पष्ट रूप से नहीं कहा जा सकता है। अब देखते हैं कि इसमें क्या लिखा हुआ है। देखिए लिखा हुआ है कि बाय the impugned judgement date एक बारह दो हज़ार बीस, यानी कि जो एक बारह दो हज़ार बीस को निर्णय सुनाया गया है, सिंगल जज हैज़ डायरेक्टेड फॉर, यानी कि जो सिंगल जज था यानी कि जो एकल पीठ था उन्होंने डायरेक्ट किया है कि revision of the preliminary test result of inter level combined examination held for filling up तेरह हज़ार एक सौ बीस पोस्ट, यानी कि जो तेरह हज़ार एक सौ बीस पोस्ट के लिए जो है प्रिलिमिनरी यानी कि पीटी एग्जाम हुआ था उसके जो है रिवाइज्ड रिजल्ट जारी करने के बाद जो दोस्तों जो है एक तारीख के पटना हाईकोर्ट के डिसीजन में कहा गया था। यहाँ पर आगे लिखा हुआ है कि mains exam is scheduled to be held on तेरह बारह दो हज़ार बीस, यानी कि जो mains exam है यह तेरह बारह दो हज़ार बीस को शेड्यूल किया गया है। And postponement of the same will jeopardise the future of तिरसठ हज़ार सात सौ उनतालीस, यानी कि जो तेरह बारह दो हज़ार बीस को एग्ज़ाम शेड्यूल किया गया है इसका जो पोस्टपोनमेंट यानी कि यदि पोस्ट में पोस्टपोन होता है तो तिरसठ हज़ार सात सौ उनतालीस बच्चों का जो भविष्य है खतरे में पड़ जाएगा। जियोपार्डाइज मतलब खतरे में पड़ जाएगा तिरसठ हज़ार सात सौ उनतालीस, यानी कि अगर ये देखा जाए तो इसके हिसाब से आयोग चाह रहा है कि एग्ज़ाम पोस्टपोन न हो, लेकिन दोस्तों जो है यदि आयोग चाहता तो ये कार्य पहले भी कर सकता था, नोटिस जारी कर सकता है। यहाँ पर आयोग दिखा रहा है कि एग्ज़ाम पोस्टपोन न हो क्योंकि यहाँ पर जो है तिरसठ हज़ार सात सौ उनतालीस बच्चों का जो है भविष्य खतरे में पड़ जाएगा। लेकिन अभी ये भी केस जो है लिस्ट में लिस्टेड नहीं हुआ है, जल्द ही केस लिस्टेड हो सकता है। इसके बाद दोस्तों जो है आयोग अपना जो है स्पष्ट कर सकता है रुख कि एक ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस जारी करना चाहिए और एडमिट कार्ड जारी करने के बारे में या फिर जो आगे का इनका प्लान है उसके बारे में जो है छात्रों को बताना चाहिए यहाँ पर।
तो दोस्तों, इस वीडियो में इतनी जानकारी थी, जैसे कोई अन्य जानकारी मिलती है, क्योंकि आज का दिन बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आज यानी कि सात दिसंबर को एडमिट कार्ड नहीं आता है तो निश्चित तौर पर जो है परीक्षा तेरह दिसंबर को नहीं हो पाएगी, क्योंकि एक हफ्ते तक जो है समय था कि एक हफ्ते पहले प्रवेश पत्र जारी हो सकता है। तो यदि आज प्रवेश पत्र जारी होता है तो परीक्षा हो सकती है, और यदि आज प्रवेश पत्र जारी नहीं होता है तो तेरह दिसंबर को परीक्षा होने की संभावना जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतनी जानकारी थी। आपका क्या विचार है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।